हेलो गाइस वेलकम बैक आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपकी जो बुक्स रहेंगी, वो आप कौन सी रेफ़र करेंगे? B.Sc फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों के लिए हम डिस्कस करेंगे और दोनों सेमेस्टर्स जो होते हैं आपके मतलब जो मेजर और माइनर है, दोनों पेपर्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपका जो पेपर B.Sc फ़र्स्ट में जो पेपर्स हैं आपके, एक है आपका programming methodology and data structures ठीक है? तो यदि हम उसकी बात करें तो programming methodology and data structure में आपको ये एक बुक है, इसके जो ऑथर हैं, जो राइटर हैं, वो हैं जी एस बालागुरु स्वामी। मैं इसको जूम कर देती हूँ थोड़ा। जी। तो ये ऑथर हैं, इस बुक के राइटर हैं और ये बुक बहुत अच्छी है। ठीक है, और आपका जो सिलेबस है उसके रेफरेंस में भी दिया हुआ होगा टेक्स्ट बुक्स के बारे में तो वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो इसमें काफ़ी सारा जो आपका सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा इस बुक में। ठीक तो इसको हम एक अच्छी बुक मान सकते हैं आपके स्टडी के पॉइंट ऑफ़ व्यू से। बस अब जो एक बात है वो ये है कि ये बुक टोटली इंग्लिश में है। तो ये कम्प्लीटली इंग्लिश में है। यदि आप हिंदी मीडियम से हैं तो आपको कुछ सीरीज़ या फिर कुछ बुक्स मिलती हैं, जैसे ये देखिए, ये एक है प्रज्ञा पब्लिकेशन की बुक है। मैं एडवर्टाइज नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ़ इन्फॉर्म कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पूछा है कि क्या हिंदी में भी हमारी बुक्स मिलती हैं। तो हम वो डिस्कस कर रहे हैं। आप किसी भी पब्लिकेशन की ले सकते हो। जब आप स्टेशनरी पर जाओगे तो आपको इस तरीके से भी कुछ बुक्स मिल जाएँगी जिसमें क्या होगा, एक साइड इंग्लिश में लिखा हुआ होगा और दूसरा पार्ट उसका हिंदी में होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि ये बेनिफिशियल इस तरह से है कि आपको इंग्लिश में भी यदि कंटेंट चाहिए तो भी मिल जाएँगे और यदि आप हिंदी मीडियम से हैं तो भी कंटेंट मिल जाएँगे। लेकिन यदि आप इंग्लिश मीडियम से हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप जो बुक्स दी हुई हैं आपके सिलेबस में रेफरेंस के लिए या फिर जो हम बुक्स यहाँ अभी डिस्कस कर रहे हैं, आप उनको रेफर करें। ये सीरीज़ जो पब्लिकेशंस हैं आपके लोकल वाले, कमल प्रकाशन, यशराज या प्रज्ञा पब्लिकेशन, इसके लिए आप तब जाएँ जब आप हिंदी मीडियम से हैं। तो हिंदी मीडियम वालों के लिए ये काफ़ी यूज़फुल है। और इंग्लिश मीडियम के लिए जो बुक्स की हम बात कर रहे हैं वो तो ये देखिए टाइटल आपका दिया हुआ है, programming methodology and data structure. तो ये लोग जो बुक्स बनाते हैं ये भी मोस्टली उसमें जो पूरा आपका सिलेबस है उसको कवर कर देते हैं।
बट फिर भी जब भी आप बुक लेने जाओ तो वहाँ पर आप अपना सिलेबस अपने मोबाइल में उसका पीडीएफ निकाल लें एंड एक बार टैली कर लें। ठीक है? कि जो आप ले रहे हैं बुक उसमें आपका सिलेबस कवर हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। ठीक? दूसरी चीज़ ये है कि ये कभी मत सोचो कि हम बुक परचेस क्यों करें सिर्फ़ दो या तीन महीने के लिए। नहीं। बुक ज़रूर लीजिए। हाँ जब आप आपका जो सेमेस्टर है या जो ईयर है वो कंप्लीट हो जाता है तो आप वो बुक रिटर्न कर दो स्टेशनरी को तो वो कुछ अमाउंट काट के कुछ अमाउंट आपको फिर रिटर्न कर देते हैं। ठीक? तो आप अगेन अपने सेकेंड ईयर या सेकेंड सेम की बुक्स ले सकते हैं वहाँ पर से। हालाँकि लाइब्रेरीज भी होती हैं कॉलेज में तो आप लाइब्रेरी में भी बुक ले सकते हैं जा कर के। बट अगर आप ये बुक्स अपने से खुद पर से भी लेते हैं तो ये बुक्स किराए की तरह आप ले सकते हैं। मतलब कुछ अमाउंट पे कर दिया, ले ली एंड जब रिटर्न करोगे तो फिर से कुछ कट होके आपको डिडक्ट होके अमाउंट मिल जाएगा। तो डेटा स्ट्रक्चर की थी ये हमारी जीएस बलूजा। और जो आपका एक दूसरा पेपर है, कंप्यूटर आर्किटेक्चर। उस कंप्यूटर आर्किटेक्चर के लिए हमारे पास में एक रशीद शेख नाम की बुक आती है, ऑथर है उसके। तो कंप्यूटर फंडामेंटल नाम से वो अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, अदरवाइज मैं आपको वो भी दिखाती तो कंप्यूटर फंडामेंटल्स के नाम से है वो बुक, वो खुद भी हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। उसके अलावा ये अगेन मेरे पास प्रज्ञा पब्लिकेशन की आई हुई थी, उन्होंने डेमो के लिए दिया था। तो आप ये बुक भी देख सकते हो, एक साइड पूरा इंग्लिश, दूसरा साइड पूरा हिंदी एंड ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस इन्होंने कवर किया हुआ है। तो ये भले ही प्रज्ञा हो या फिर इंदौर में आपका कमल प्रकाशन और एक यशराज पब्लिकेशन ये भी चलता है, और आप यदि स्टेशनरी पर जाएँगे तो वो आपको और बता देंगे। अब हम बात कर लेते हैं B.Sc सेकेंड ईयर की। तो B.Sc सेकेंड ईयर की जो दो पेपर्स हैं, एक है मेजर जो कंप्यूटर नेटवर्क का है, इसकी बेस्ट बुक है आपके पास में मैग्रॉ हिल की फॉरोजन। देखो जब भी बुक खरीदने जाओ तो उसके ऑथर्स के नाम याद रखो, ठीक है। तो ये जो बुक है ये काफ़ी अच्छी बुक है, इसमें कंटेंट्स बहुत अच्छे मिलेंगे आपको। तो आप अगेन अपना सिलेबस से इसको एक बार टैली कर लें जब भी आप वहाँ पर जाएं। स्टेशनर्स इतना टाइम हमें देते हैं कि हम एक बार कंफर्म कर लें। क्यों मैं ये कह रही हूँ, क्योंकि कई बार ये होता है कि जिस एडिशन की ये बुक है उसमें आपको नहीं मिल रहा, तो आप इसका पुराना एडिशन देख लें कि जैसे मान लो ये फिफ्थ एडिशन है तो आप उनसे बोल दें कि भैया आप हमको फोर्थ एडिशन दिखा दीजिए। उसके जब आप कंटेंट से टैली करेंगे तो पॉसिबिलिटीज हैं कि उसमें आपको ज़्यादा कंटेंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो और अगर आपको आईटी फील्ड में ही फ्यूचर मतलब एमसीए या एमएससी करना है आगे, तो आपको ये वाली बुक्स ही लेनी चाहिए, क्योंकि ये जो आपकी बन रही है ये एक लाइब्रेरी बन रही है जो आपको आगे भी काम आएगी।
ठीक है एमएससी और एमसीए में भी ये सब्जेक्ट्स होते हैं। और ये एडवांस में दी हुई हैं बुक्स इसमें आपका सिर्फ़ बीएससी का नहीं है, बहुत डीप में दिया हुआ है तो आप अभी जो टॉपिक्स छूटने वाले हैं वो भी आपके पीजी में काम आ जाएँगे। तो आप ये ले सकते हैं। तो ये है आपकी फोरोजन किसकी है? मैग्रॉ हिल की। नेक्स्ट यदि हम बात करें तो दूसरा पेपर है आपका जावा। तो जावा की मुझे ये जो बुक है, ये बेस्ट लगती है फ्रॉम my student life. तो जब हम भी पढ़ते थे, ये भी जो है मैग्रॉ हिल की है, बहुत ही अच्छा पब्लिकेशन है, ठीक है? इंटरनेशनल पब्लिकेशन है ये आपका। और ये आपकी जो है, इसका फिफ्थ एडिशन है। यदि पहले वाला भी लेते हैं तो भी कोई इशू नहीं है। बीएससी लेवल के लिए अच्छी, बहुत अच्छी बुक है। और यदि आप ये वाला एडिशन ले रहे हैं तो ये आपके पीजी तक काम आएगी। तो ये थी, ये भी टोटल इंग्लिश में ही है। ये रेफरेंस जावा भी इंग्लिश में है और ये जो फोरोजन हमने देखी है, ये भी कम्प्लीटली इंग्लिश में है। अगेन यदि आप हिंदी मीडियम से हैं तो आप जो अभी मैंने बुक्स बताई, उस तरीके की बुक्स ले सकते हैं। स्टेशनर्स से आपको सिर्फ़ ये पूछना है कि हमको बायलिंगुअल बुक चाहिए जिसमें दोनों लैंग्वेज होती हैं। ठीक है? तो वो आपको बता देंगे एंड then जो भी बुक आप सिलेक्ट करो, उसके कंटेंट्स को थोड़ा पढ़ के ज़रूर देखना। उसके बाद आप वो बुक लेना, क्योंकि जब बुक बहुत अच्छी होती है तो हम बहुत अच्छा पढ़ते हैं, मन भी लगता है हमारा। ठीक है? और रही बात आपकी प्लेलिस्ट की तो थर्ड सेम का जो कंप्यूटर नेटवर्क है, उसकी प्लेलिस्ट होपफुली हम श्री गणेश कर देंगे उसका गणेश चतुर्थी। ठीक है? तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.